सिखों के पवित्र तीर्थ स्थल प्रसिद्ध हेमकुंड साहिब और लोकपाल लक्ष्मण मंदिर के कपाट सोमवार को विधि विधान के साथ बंद कर दिए गए। भारी बर्फबारी के बीच कई श्रद्धालु इस खास पल के साक्षी बने, तो वहीं तीर्थयात्रियों में खासा उत्साह भी देखने को मिला। आपको बता दें, गुरुद्वारा श्री हेमकुंड साहिब के कपाट दस अक्टूबर यानी कि आज दोपहर एक बजे शीतकालीन के लिए बंद कर दी गए। इसके अलावा लक्ष्मण लोकपाल मंदिर के कपाट भी बंद हो गए हैं। कपाट इस साल बाईस मई को खोले गए थे। गौर हो कि हेमकुंड हेमकुंड साहिब में सिखों के दसवें और अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह ने तपस्या की थी। हेमकुंड साहिब विश्व भर में सबसे ऊंचाई पर स्थित गुरुद्वारा है। पंद्रह हजार दो सौ पच्चीस फीट की ऊंचाई पर स्थित है। इस पावन स्थल के पास हिंदू धर्म का भी एक प्रमुख मंदिर है, जो कि हेमकुंड साहिब की बर्फीली वादियों और हेमकुंड झील के तट पर बसा लक्ष्मण मंदिर है, जो लोकपाल मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। आपको बता दें कि हिमालय की गोद में बसे हेमकुंड साहिब में हर साल लाखों की संख्या में श्रद्धालु दर्शन करने के लिए पहुंचते हैं। हेमकुंड साहिब चारों ओर से पथरीले पहाड़ और बर्फ से ढकी चोटियों के बीच बसा हुआ है। यहाँ का सफर काफी मुश्किल है। हेमकुंड साहिब जाने के लिए श्रद्धालु को बर्फीले रास्ते से होकर गुजरना पड़ता है। Mkn news की डेस्क रिपोर्ट।